Hey guys, welcome to my YouTube channel Raghav classes. दोस्तों, किसी भी प्रतियोगी परीक्षा में इंग्लिश के पेपर में idioms phrases यानी मुहावरे से क्वेश्चन जरूर होते हैं, जो या तो डायरेक्ट मीनिंग पूछ देता है या कॉमन एरर या फिल इन द ब्लैंक्स के माध्यम से पूछ दिए जाते हैं। कभी-कभी ये पैसेज में भी दिख जाते हैं। ये idioms phrases देखने में कुछ और अर्थ देते हैं, पर वास्तव में इनका अर्थ कुछ और होता है, जिन्हें हम सिर्फ प्रैक्टिस करके ही याद कर सकते हैं। तो आइए दोस्तों, आज का प्रैक्टिस शुरू करते हैं। दोस्तों, हमारा पहला प्रश्न है हाई एंड ड्राई। इसकी मीनिंग आपको बताना है। चार ऑप्शंस हैं, brave, alone, lazy and credulous. तो दोस्तों, हाई एंड ड्राई का जो मतलब होता है वो होता है अकेला, रिजेक्टेड, अकेला, तन्हा। और चार ऑप्शंस अगर देखा जाए तो दोस्तों इसका आंसर होगा बी, अलोन, क्योंकि अलोन का भी मीनिंग होता है अकेला, तन्हा, इसलिए इसका आंसर होगा बी। अगले प्रश्न में चलते हैं दोस्तों। हमारा अगला प्रश्न है ऑयली टंग। चार ऑप्शंस हैं, bravery, flattery, nicely and failure. दोस्तों आपको बताना है कि इसका सही आंसर क्या है। दोस्तों ऑयली टंग का मतलब होता है चापलूसी, और ऑप्शंस के हिसाब से देखा जाए तो फ्लैटरी, फ्लैटरी का भी मतलब होता है चापलूसी, इसलिए इसका आंसर होगा दोस्तों बी। अगले प्रश्न पे चलते हैं। तीसरा है हमारा एट द इलेवेंथ आवर। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये, अक्सर आपको एग्जाम में दिखेगा ये। तो एट द इलेवेंथ आवर का मतलब आपको बताना है दोस्तों। चार ऑप्शन है, इन द बिगिनिंग, दूसरा ऑप्शन है एट ट्वेल्व ओ क्लॉक, तीसरा ऑप्शन है at the last moment and चौथा ऑप्शन है फ्यूटाइल सर्च। दोस्तों ज़रा इसको सुधार दीजिएगा, यहाँ पे फ्यूटाइल में ये आई है। तो दोस्तों आपको बताना है कि सही ऑप्शन कौन सा है। तो दोस्तों इसका आंसर होगा सी, क्योंकि एट द इलेवेंथ आवर का मतलब होता है एकदम आखिरी क्षण में, एकदम आखिरी मोमेंट पर, तो इसका आंसर होगा सी। अगला प्रश्न है दोस्तों फ्रेंच लीव। चार ऑप्शंस हैं, an important leave, to make a lot of money, leave without permission, और चौथा ऑप्शन है टू क्रिएट इल फीलिंग। दोस्तों क्रिएट की स्पेलिंग यहाँ पे गलत है, आपको सही करना होगा, यहाँ पे ई होगा। तो दोस्तों आपको बताना है कि फ्रेंच लीव का मीनिंग क्या है। तो दोस्तों मैं आपको बता दूं, फ्रेंच लीव का मतलब होता है बिना परमिशन की छुट्टी ले लेना, इसलिए इसका ऑप्शन होगा सी, लीव विदाउट परमिशन। अगला प्रश्न है दोस्तों to show the white feather. चार ऑप्शंस हैं, to show the shine of bravery, to show respect, to bring happiness, और चौथा ऑप्शन है to show the shine of cowardice. दोस्तों to show the white feather का मतलब होता है कायरता का संकेत दिखाना, कायरता का चिन्ह दिखाना या कायरता दिखाना, इसलिए ऑप्शन होगा दोस्तों इसका D, to show the sign of cowardice. ये एन है दोस्तों, ध्यान दीजिएगा। To show the sign, sign का मतलब होता है चिन्ह, संकेत, और कावर्डाइस का हिंदी होता है कायरता, तो कायरता दिखाना, कायरता का संकेत दिखाना, to show the white feather का मतलब होता है दोस्तों। अगला प्रश्न है टू क्रॉस स्वर्ड। क्रॉस का मतलब होता है क्रॉस करना, लड़ाना, और स्वर्ड का मतलब होता है तलवार। तो दोस्तों इसका चार ऑप्शन दिया गया है, to sharpen the sword, sharpen का मतलब धारदार बनाना, स्वर्ड मतलब तलवार, तलवार को धारदार बनाना।
दूसरा ऑप्शन है टू सिट आइडल, जिसका मतलब होता है नकारा निकम्मा के रूप में, निकम्मा की तरह बैठे रहना। तीसरा ऑप्शन है टू फाइट या आर्ग्यू, माने झगड़ा करना या बहस करना। और चौथा ऑप्शन है सस्पेक्ट, यानी संदेह करना। चार ऑप्शंस दे दिए गए हैं, आपको बताना है कि इसका सही आंसर क्या है दोस्तों। तो दोस्तों मैं आपको बता दूं, टू क्रॉस वर्ड का मतलब होता है झगड़ा करना या बहस करना, इसलिए इसका आंसर होगा सी। अगला प्रश्न है in a nutshell. In a nutshell बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है दोस्तों, और ये सारी चीज़ें प्रैक्टिस से ही आती हैं। अगर आप रोज़ प्रैक्टिस करते हो तो आपको idioms रटने की जरूरत नहीं पड़ेगी, ऑटोमेटिक आपको ये हमेशा के लिए याद हो जाएगा और अक्सर आपको एग्जाम में मिलना है। अगर आप इंग्लिश में इंटरेस्ट लेते हो तो आपके पास idioms एंड phrases का अच्छा कलेक्शन होना ही चाहिए। दोस्तों इन अ नटशेल का चार ऑप्शन दिया गया है, इन अ सेफ एरिया, दूसरा ऑप्शन है इन प्रॉब्लम, तीसरा ऑप्शन है इन गुड कंडीशन और चौथा ऑप्शन है इन ब्रीफ। दोस्तों आपको बताना है इसका सही आंसर क्या है। दोस्तों मैं आपको हिंट कर दूं, बता दूं, इन अ नटशेल का मतलब होता है संक्षेप में। तो दोस्तों इसका आंसर होगा डी, क्योंकि ब्रीफ का भी मतलब होता है संक्षेप, तो इसलिए आंसर होगा डी, इन ब्रीफ, संक्षेप में। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, to be rolling in money. To be rolling in money, देखने से ही कुछ एहसास हो जा रहा होगा कि इसकी मीनिंग क्या हो सकता है। चार ऑप्शन दिया गया है, टू हार्म नुकसान पहुंचाना, टू फाइट लड़ना, टू चीट धोखा देना, और चौथा ऑप्शन है टू बी वेरी रिच बहुत धनी हो जाना। तो दोस्तों इसका सही आंसर है D, to be very rich. To be rolling in money का मतलब होता है बहुत सारा, बहुत सारा पैसे कमा लेना, यानी धनी हो जाना, इसलिए आंसर होगा डी। अगला क्वेश्चन है to read between the lines. वैसे तो हिंदी निकल रही है लाइंस के बीच में पढ़ना, लेकिन चार ऑप्शन हैं, देखते हैं दोस्तों। टू रीड केयरलेसली यानी लापरवाही तरीके से पढ़ना, टू सिट केयरफुली सावधानी पूर्वक बैठना, तीसरा ऑप्शन है to grasp the hidden meaning. Grasp, grasp का मतलब होता है पकड़ना और हिडन का मतलब छिपा हुआ, मीनिंग माने अर्थ, तो छिपे हुए अर्थ को समझ लेना, पकड़ लेना। और चौथा ऑप्शन है टू एक्सेप्ट द चैलेंज, किसी चैलेंज को एक्सेप्ट कर लेना। तो दोस्तों इसका सही ऑप्शन क्या होगा, सही आंसर क्या होगा? दोस्तों इसका सही आंसर होगा C, to read between the lines का मतलब होता है किसी भी लेख या किसी भी लाइन के छिपे हुए अर्थ को समझ, समझ लेना, पढ़ करके समझ लेना। जैसे पोएम्स होते हैं जिसको आसानी से नहीं समझा जा सकता है, तो आप उसको रीड बिटवीन द लाइंस करते हो, यानी बहुत गहराई से पढ़ते हो ताकि आपको मीनिंग, हिडन मीनिंग, छिपी हुई मीनिंग उसकी समझ में आ जाए। तो अगर कोई बच्चा रीड बिटवीन द लाइंस कर रहा है, यानी if someone is reading between the lines, इसका मतलब है कि वो हिडन मीनिंग को निकाल करके समझ रहा है, पढ़ रहा है। अगला प्रश्न है दोस्तों, to call a spade a spade. बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और अक्सर एग्जाम में पूछा गया है। कई सारे एसएससी के एग्जाम्स में ये क्वेश्चन आया हुआ है। To call a spade a spade, चार ऑप्शन हैं। टू डिग द ग्राउंड, दूसरा ऑप्शन है टू सिट लेजिली, तीसरा ऑप्शन है टू स्पीक फ्रैंकली और चौथा ऑप्शन है टू ड्रिंक अ लॉट। तो दोस्तों आपको बताना है कि इसका सही आंसर क्या है। दोस्तों मैं आपको बता दूं, to call a spade a spade का मतलब होता है फ्रैंकली बात करना, एकदम साफ साफ स्पष्ट तरीके से बात करना, कुछ भी मन में न रखना, सब कुछ एकदम क्लियर बात करना। इसलिए आंसर होगा दोस्तों इसका इसका आंसर होगा दोस्तों सी, टू स्पीक फ्रैंकली, एकदम फ्रैंकली यानी खुल के बात करना। अगला प्रश्न है दोस्तों, ड्रिंक लाइक अ फिश। वैसे तो हिंदी निकल रही है, ड्रिंक का मतलब होता है पीना और लाइक अ फिश माने मछली के समान, तो मछली के समान पीना। चार ऑप्शन है, टू बी वेरी क्लेवर, बहुत ही चतुर बनना, to sing like a fish, मछली की तरह गाना, और सी ऑप्शन है to drink wine a lot, यानी बहुत ज़्यादा शराब पीना, वाइन का हिंदी होता है शराब, और to swim like a fish यानी मछली के समान तैरना। तो दोस्तों मैं आपको बता दूँ, ड्रिंक लाइक अ फिश का मतलब होता है बहुत ज़्यादा शराब पीना, इसलिए इसका आंसर होगा सी। दोस्तों एक और बात बता दूँ आपको, अगर आप सेंटेंस में वाइन नहीं भी लिख दे तो काम चल जाता, क्योंकि ड्रिंक का मतलब पीना होता है और शराब पीने से इसको जोड़ा जाता है। तो टू ड्रिंक अ लॉट भी होता तो सही होता, ए लॉट का हिंदी होता है बहुत ज़्यादा, इसलिए आंसर होगा सी। अगला प्रश्न है दोस्तों, बहुत इंपॉर्टेंट, अक्सर आपको ये भी मिलेगा, किसी भी एग्जाम में ये मिल जाता है, टू ब्रेक द आइस। वैसे तो हिंदी निकल रही है बर्फ़ को तोड़ना, लेकिन चार ऑप्शन है दोस्तों, देखते हैं। To break the record, record तोड़ देना, टू स्टॉप टॉकिंग, बात करना बंद कर देना, टू स्टार्ट फाइटिंग, लड़ना शुरू कर देना, और चौथा ऑप्शन है टू स्टार्ट द कन्वर्सेशन, यानी बातचीत शुरू कर देना। तो दोस्तों इसका आंसर होगा टू ब्रेक द आइस का जो मीनिंग होता है वो होता है बातचीत शुरू कर देना। जैसे अक्सर आपने देखा होगा कि अगर चार लोग बैठे हैं और आपस में बात नहीं कर रहे हैं तो जो शुरुआत करेगा बात करना, इसका मतलब है कि वो ब्रेक द आइस कर रहा है। ब्रेक द आइस का मतलब होता है कोई कन्वर्सेशन, कोई भी बातचीत शुरू कर देना, तो इसलिए आंसर होगा डी। अगला क्वेश्चन है किथ एंड किन, बहुत इंपॉर्टेंट ये भी है, चार ऑप्शन है, brothers and sisters, parents, relatives and friends. दोस्तों इसका आपको सही ऑप्शन बताना है, अगर आपको पहले से पता हो तो आप कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं, और अगर आपको कोई डाउट भी हो तो भी आप कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं। तो दोस्तों इसका आंसर क्या होगा? दोस्तों किथ एंड किन का मतलब होता है रिश्तेदार, सगे संबंधी। ऑप्शन थोड़े कंफ्यूज करने वाले हैं, लेकिन इसका सही जो ऑप्शन होगा वो होगा रिलेटिव्स, यानी सगे संबंधी, रिश्तेदार। अगला प्रश्न है by fits and starts, very important, अक्सर आपको पैसेजेस में भी मिल जाएगा ये word. By fits and starts, ये देखने में कुछ और होते हैं लेकिन इनका मीनिंग कुछ और होता है। बाय फिट्स एंड स्टार्ट्स का मतलब होता है दोस्तों अनियमित रूप से। चार ऑप्शन दिया है, ब्रेवरी, देखो दोस्तों थोड़ी स्पेलिंग्स की गलती हुई है ब्रेवरी में, यहाँ पे वाई होगा। और ब्रेवरी का हिंदी होता है बहादुरी, B R A V E R Y. और ये ट्रिफल्स का मतलब होता है तुच्छ चीज़ें, रेगुलरली माने नियमित रूप से, और इरेगुलरली, इरेगुलरली का मतलब होता है अनियमित रूप से। तो बाय फिट्स एंड स्टार्ट्स का मतलब होता है अनियमित रूप से। जैसे एग्जाम्पल भी आप एक ले लो, जैसे he works by fits and starts, इसका मतलब है कि वह अनियमित रूप से काम करता है। दोस्तों इसका आंसर होगा डी। अगला प्रश्न है लुक ब्लू। वैसे तो हिंदी निकल, निकल रहा है नीला दिखना, लुक का मतलब होता है दिखना, ब्लू का मतलब होता है नीला। चार ऑप्शन है, चीयरफुल है, हैप्पी है, ट्रिवियल है और लुक सैड है। हिंदी बता दूँ, चीयरफुल का हिंदी खुश, हैप्पी का हिंदी खुश, ट्रिवियल का हिंदी तुच्छ होता है और लुक सैड का मतलब होता है दुखी दिखना। तो दोस्तों लुक ब्लू का मतलब होता है दुखी दिखना, इसलिए इसका सही आंसर होगा वो होगा डी, क्योंकि लुक ब्लू का हिंदी होता है दुखी दिखना और लुक सैड का भी हिंदी होता है दुखी दिखना।
अगला प्रश्न है टर्न और डीफ ईयर। डीफ का मतलब होता है बहरा, ईयर का मतलब होता है कान। तो दोस्तों टर्न और डीफ ईयर का आपको मतलब बताना है। चार ऑप्शंस दिए गए हैं। टू स्टॉप टॉकिंग, दूसरा ऑप्शन है इग्नोर, अनदेखा कर देना, वेलकम का मतलब होता है स्वागत करना, और इन डिलेमा का मतलब होता है दुविधा में होना। तो दोस्तों आपको सही ऑप्शन बताना है क्या होगा। टर्न और डीफ ईयर का मतलब होता है दोस्तों अनसुना कर देना, यानी सुन करके भी अनसुना कर देना, यानी इग्नोर कर देना, इसलिए आंसर होगा दोस्तों बी। अगला प्रश्न है a man of straw. A man of straw, दोस्तों स्ट्रॉ का मैं मीनिंग पहले आपको थोड़ा बता दूं। स्ट्रॉ का मतलब होता है तिनका, घास फूस आपने देखा होगा उसमें तिनका होता है, तो उस तिनके को ही स्ट्रॉ कहते हैं। कोई छोटा सा लकड़ी का डंडा जिसे आप स्ट्रॉ कह सकते हो, स्ट्रॉ कहा जाता है उसे। ए मैन ऑफ स्ट्रॉ का मीनिंग आपको बताना है। चार ऑप्शन है, ए वीक मैन एक कमज़ोर आदमी, ए स्ट्रॉन्ग मैन एक मजबूत आदमी, ए लेजी मैन एक आलसी आदमी, और चौथा ऑप्शन है ब्रेव मैन एक बहादुर आदमी। तो दोस्तों ए मैन ऑफ स्ट्रॉ, जैसा कि स्ट्रॉ से ही पता चल जा रहा है कि एक ऐसा आदमी जो कि बहुत ही हल्का हो, छोटा हो, यानी कमज़ोर आदमी। ए मैन ऑफ स्ट्रॉ का मतलब होता है कमज़ोर आदमी। आप किसी को भी कह सकते हो, अगर आपको लगता है कोई व्यक्ति कमज़ोर है तो आप उसे कह सकते हो कि he is a man of straw. तो दोस्तों इसका जो सही आंसर होगा वो होगा ए, ए वीक मैन। अगला प्रश्न है दोस्तों out and out. Out and out का मतलब होता है दोस्तों, आपको बताना है, चार ऑप्शन हैं। ब्रेवरी, फिर से इसकी स्पेलिंग में मिस्टेक हुई है आप देख लीजिएगा, B R A V E R Y, ये प्रिंटिंग मिस्टेक है, हो जाता है कभी कभी। तो ब्रेवरी कंप्लीटली रिजेक्टेड थ्रोन, चार ऑप्शन दे दिए गए हैं। तो आउट एंड आउट का मीनिंग आपको बताना है, बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है दोस्तों ये। Fill in the blanks, common error, passage कई जगह मिलने वाला है आपको। ज़रूरी नहीं कि डायरेक्ट idioms phrases में चार ऑप्शन दे करके ही पूछेगा, ये कई तरीके से पूछ देता है। तो दोस्तों आउट एंड आउट का हिंदी होता है पूर्ण रूप से, इसलिए इसका आंसर होगा बी, कंप्लीटली। कंप्लीटली की जगह थॉरोली भी हो सकता है, क्योंकि थॉरोली का भी मतलब होता है पूर्ण रूप से। अठारह, to bury the hatchet. Bury का हिंदी होता है दफना देना, गाड़ देना, और हैचेट का मतलब होता है दोस्तों कुल्हाड़ी, छोटी सी कुल्हाड़ी, तो कुल्हाड़ी को गाड़ देना। तो चार ऑप्शन दिए गए हैं, टू रिमेंबर याद करना, टू रिमाइंड याद दिलाना, टू स्टार्ट एनमिटी, एनमिटी का हिंदी होता है दुश्मनी, स्टार्ट मतलब शुरू करना, तो दुश्मनी शुरू करना। और चौथा ऑप्शन है टू एंड एनमिटी, यानी दुश्मनी समाप्त कर देना। तो बताना है दोस्तों आपको क्या हो सकता है। तो जाहिर सी बात है दोस्तों, कुल्हाड़ी को अगर आप दफना देते हो, गाड़ देते हो, इसका मतलब है कि आप दुश्मनी समाप्त कर चुके हो। तो टू बरी द हैचेट का मतलब होता है दोस्तों दुश्मनी को समाप्त कर देना, इसलिए इसका आंसर होगा डी। इसका आंसर होगा दोस्तों डी। अगला प्रश्न है हरकुलियन टास्क, बहुत ही सिंपल इडियम है ये दोस्तों। हरकुलियन टास्क, चार ऑप्शन है, simple work, a difficult task, great work and an easy task. दोस्तों हरकुलियन टास्क का मतलब होता है बहुत ही कठिन काम, इसलिए इसका आंसर होगा बी, और डिफ़िकल्ट टास्क।
अगला प्रश्न है दोस्तों, to lay down the arms, और ले डाउन द आर्म्स का मीनिंग बताना है आपको। चार ऑप्शन दिए गए हैं, start fighting, speak harshly, to earn money और चौथा ऑप्शन है सरेंडर। दोस्तों ले डाउन का मतलब होता है रखना और आर्म्स का मतलब हथियार, हथियार रखना। तो इससे आपको थोड़ा सा हिंट मिल गया होगा। To lay down down the arms का मतलब हो गया हथियार रख देना, डाल देना, अर्थात सरेंडर कर देना, यानी हार मान लेना। तो दोस्तों इसका आंसर होगा डी। तो दोस्तों प्रैक्टिस आपको बहुत अच्छा लगा होगा। उम्मीद करते हैं कि आप इन सारे जितने भी idioms मैंने आपको बताया उसको आप कहीं नोट कर लोगे, और अगर आप नोट नहीं भी करते हो तो अगर आप वीडियो एक दो बार और देखते हो तो ये वीडियो से जितने भी idioms मैंने बताया है आपको याद हो जाएंगे। प्रैक्टिस बहुत ज़रूरी होता है, idioms रटे नहीं जा सकते, इनकी प्रैक्टिस ही की जाती है। तो प्रैक्टिस करते करते आपको सब याद हो जाएगा। और दोस्तों अगला जो प्रश्न है वो मैं आपको कहूँगा कि आप कमेंट बॉक्स में इसका आंसर ज़रूर दीजिएगा। और प्रश्न है इन हॉट वाटर, चार ऑप्शन दिए गए हैं, in trouble, at home, in city और चौथा ऑप्शन है इन गुड कंडीशन। तो दोस्तों इसका जवाब आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर दीजिएगा और अपने दोस्तों को ये वीडियो ज़रूर शेयर करिएगा। वीडियो पसंद आए तो लाइक ज़रूर करिएगा और चैनल को अगर आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। Thank you.